पूरी दुनिया खतरनाक कोरोना वायरस से जंग लड़ रही है। इससे निपटने की तमाम कोशिशें की जा रही हैं और सभी देश इसका वैक्सीन बनाने में जुटे हुए हैं। कोरोना वायरस को लेकर हर कुछ समय के बाद एक नई चीज़ निकल कर सामने आती है, जो फिर से सभी को हैरत में डाल देती है। W H O world health organization समय समय पर कोरोना वायरस को लेकर सामने आने वाली नई नई चीज़ों की जानकारियाँ देता रहता है। और अब हाल ही में डब्ल्यूएचओ ने जो बात कही है, वो थोड़ी चिंताजनक भी हो सकती है। डब्ल्यूएचओ ने ये बात कोरोना वैक्सीन को लेकर कही है। डब्ल्यूएचओ का कहना है कि भले ही कोरोना का वैक्सीन तैयार कर लिया जाए, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि वैक्सीन इस बीमारी को ख़त्म कर दे। डब्ल्यूएचओ का कहना है कि वैक्सीन भले तैयार हो जाए, लेकिन कोरोना वायरस का रामबाण इलाज अब तक सामने नहीं आया है। आपको बता दें, इससे पहले भी डब्ल्यूएचओ कह चुका है कि अब हमें कोरोना के साथ जीना सीखना होगा। डब्ल्यूएचओ ने इस बात की चेतावनी भी दी थी कि युवाओं का ये सोचना कि उन्हें कोरोना वायरस नहीं है, ये गलत हो सकता है, क्योंकि इस तरह के सोच रखकर वो एक कमज़ोर वर्ग को कोरोना की तरफ धकेल रहे हैं। डब्ल्यूएचओ ने कहा कि शायद अब कोरोना कभी ख़त्म न हो, क्योंकि ये एक नया वायरस है जो कि हर वक्त अलग-अलग तरीके से बर्ताव करता है। ऐसे में इसको रोकने के लिए किसी भी नतीजे पर अभी नहीं पहुंचा जा सकता। देश और दुनिया में कोरोना केसेस की संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। आईसीएमआर यानी भारतीय चिकित्सा अनुसंधान की माने तो भारत में दो करोड़ से ज़्यादा सैंपल जांच के लिए कलेक्ट किए गए हैं। दिन ब दिन नए मरीज निकलकर सामने आ रहे हैं। ये एक बड़ा सवाल है कि क्या कोरोना केस ऐसे ही बढ़ते रहेंगे या हम इस महामारी से निजात पा लेंगे।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।